तो hello everyone, all India nursing वालों के लिए लेटेस्ट गुड न्यूज़ यहाँ पर आ चुकी है टाटा की तरफ से। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। अगर आपने नर्सिंग कोर्स कर रखा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेटेस्ट vacancy यहाँ पर रहने वाली है टाटा मेमोरियल सेंटर से। तो चलिए पूरा अपडेट यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं। और आपको तो पता है कि टाटा का तो नाम इंडिया में चलता है, अगर आप भी इसमें जॉब करते हो तो आपका भी नाम रोशन होगा। तो चलिए नोटिफिकेशन को देख लेते हैं यहाँ पर। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पूरा का पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पर रहने वाला है। कौन कौन अप्लाई करेंगे, यहाँ पर जी एन एम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर बी एस नर्सिंग वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। दोनों के लिए एक साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है 50 बेडेड हॉस्पिटल के लिए। यहाँ पर पोस्ट बेसिक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया के। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग या फिर स्टेट काउंसलिंग, कहीं से भी आपका पंजीकरण हो रखा हो कोई दिक्कत नहीं, आप अप्लाई कर सकते हो। चाहे राजस्थान के हो, मध्य प्रदेश के हो, यूपी के हो, बिहार के हो, कहीं के भी हो, अप्लाई आप कर सकते हो। और भी यहाँ पर अपडेट देख लेते हैं। अब देखो अप्लाई कैसे करना है, कितनी पोस्ट है ये भी देख लो। तो पोस्ट यहाँ पर 50 रहने वाली है। सैलरी आपकी देखो बहुत ही अच्छी खासी रहेगी, ठीक है। 30 से स्टार्ट है, बाकी इंक्रीज होते होते 40 तक चली जाएगी। और यहाँ पर आप देख लो डायरेक्ट आपका इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। इंटरव्यू आपका होगा और उसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। अब इंटरव्यू कब होगा? इंटरव्यू आपका 2 नवंबर को होगा, 2 नवंबर 2022 को 9:30 से 11:30, ठीक है। अब कहाँ पर होगा? ये होगा Homi Bhabha cancer hospital, old colony. ये एड्रेस यहाँ पर देख लो आप, यहाँ पर होगा। अब आप बोलेंगे सर अप्लाई कैसे करें, तो देखो विद्यार्थियों, अप्लाई आपको कुछ भी यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको फॉर्म भरना है, वेबसाइट पर जाना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वही लेकर यहाँ पर डायरेक्ट आपको जाना होगा। जैसा कि interested candidate walk in interview, आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, आपका बायोडाटा जैसे कि रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो, ठीक है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए आपका 10वीं का, 12वीं का, और या फिर आपने बी एस नर्सिंग कर रखा है तो उसका, जे एन एम कर रखा है तो उसका, पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है। और हाँ, जो यहाँ पर इन्होंने बोला था कि एक साल का एक्सपीरियंस, तो उसका भी प्रूफ आपके पास होना चाहिए कि हमारे पास ये रहा एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जिस हॉस्पिटल में आपने किया है वहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। और एजुकेशन सर्टिफिकेट और वन सेट ये आपको अलग से ले जाना होगा, वन सेट यानी कि फोटोकॉपी का और ओरिजिनल का अलग से, क्लियर। और सीधा आपको इंटरव्यू के लिए यहाँ पर चले जाना है। इंटरव्यू अच्छा रहा तो तुरंत आपको वहीं पर गवर्नमेंट जॉब दे दी जाएगी, ठीक है। तो वैसे तो एक कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है, बट शानदार vacancy है। फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। पीडीएफ तो हमारे TELEGRAM CHANNEL पर आपको सेंड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।